हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं कि PHP इंटरनली काम कैसे करती है। यह टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है, सो इसको ध्यान से और अच्छे से समझने की कोशिश करना। यहाँ पे आपको प्रैक्टिकली देखने को कुछ भी नहीं मिलेगा, बट थ्योरेटिकली आपको बहुत कुछ जानने को, बहुत कुछ समझने को मिलेगा। बहुत सारे आपके Interview Questions और डाउट भी यहाँ पे कवर होने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है क्यों और क्या इसके अंदर खास बात है। फिर हम लोग बात करेंगे PHP के, PHP code के फ्लो के बारे में कि कैसे PHP का कोड एक्चुअल में एग्जीक्यूट होता है और कैसे हमें आउटपुट दिखती है। Then हम लोग बात करेंगे कि PHP का कोड कभी भी browser के अंदर क्यों नहीं दिखता। आप कभी चेक करना, जो आपको आउटपुट मिलेगी वो HTML के फॉर्म में ही मिलेगी। इवन आपको CSS और जावास्क्रिप्ट का कोड भी दिख जाएगा, बट PHP का कोड कभी भी नहीं दिखता, ऐसा क्यों? और इसके अलावा कुछ और भी इंपॉर्टेंट Interview Questions डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारी PHP के लिए प्लेलिस्ट है, 15 वीडियोस आ चुकी हैं और भी बहुत सारी वीडियो आने वाली हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे हर एक टॉपिक, हर एक वीडियो के साथ में हम लोग इंटरव्यू क्वेश्चन भी कवर अप करते हैं। अब पहले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं कि ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। देखो, जब भी हम लोग किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में काम करते हैं या फिर उसको सीख रहे होते हैं, हमें पता होना चाहिए कि वो इंटरनली कैसे काम करती है, क्या उसका वर्किंग प्रोसेस है। ये PHP के लिए नहीं, आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख लो, किसी के ऊपर भी काम करो, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। वो जावा है, नोड है, जावास्क्रिप्ट है, पाइथन है, PHP है, आपको ये बेसिक क्वेश्चन पता होना चाहिए। और ये सेम क्वेश्चन बहुत बार इंटरव्यूज के अंदर भी पूछा जाता है कि PHP काम कैसे करती है, राइट, और या फिर जावा काम कैसे करती है। जिस भी आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का इंटरव्यू देने गए हो, वहां पे क्वेश्चन पूछा जाता है। और ये क्वेश्चन बिगनर्स के लिए भी इतना इंपॉर्टेंट है, यानी कि फ्रेशर्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और एक्सपीरियंस्ड डेवलपर के लिए भी इंपॉर्टेंट है। इवन जो एक्सपीरियंस्ड डेवलपर होते हैं ना, उनके लिए तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, उनको बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करना चाहिए इस टॉपिक को जब भी आप इंटरव्यू के लिए जाते हो और आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, राइट। अच्छा, अब बात करते हैं PHP के कोड के फ्लो की। इंपॉर्टेंस समझ ली कि क्यों इंपॉर्टेंट है। अब इसके PHP code की फ्लो की बात कर लेते हैं। सो, ये वाला डायग्राम देखो, यहाँ पे आपको एक सिंपल सा डायग्राम दिख रहा होगा, बट इसकी एग्जीक्यूशन बहुत कॉम्प्लिकेटेड होती है। अभी हम लोग समझेंगे इसको। जब भी आप लोग किसी PHP की वेबसाइट या फिर PHP के पेज को ओपन करते हो browser के ऊपर, तो वहां पे ना आपके browser से एक सर्वर के ऊपर रिक्वेस्ट जाती है। और यहाँ पे आपके पास एक क्वेश्चन आ सकता है कि अभी हम लोग ना PHP सीख रहे हैं और इतनी सारी फाइल्स बनाई, इनके कोड को एग्जीक्यूट करके भी दिखा, हमें आउटपुट भी दिख रही है, बट यहाँ पे तो हमारे पास कोई सर्वर है ही नहीं। देखो, यहाँ पे हमारे पास सर्वर है एक्चुअल में। हम लोगों ने XAMPP install करा था, उसके अंदर PHP, Apache वगैरह सब कुछ था। तो जो अपाचे था ना, वो हमारा एक लोकल सर्वर क्रिएट कर देता है। सो, जब भी आप लोग यहाँ पे कोई फाइल एग्जीक्यूट करते हो browser के ऊपर, चाहे वो लोकली क्यों ना हो, वो जाके अपाचे सर्वर के ऊपर एग्जीक्यूट होती है। और भी बहुत सारे सर्वर्स होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि अकेला सर्वर है, बट अभी के लिए XAMPP के अंदर अपाचे सर्वर ही होता है। और जब आप लाइव किसी वेबसाइट को, चाहे हम लोग इस वेबसाइट की बात कर ले स्लाइड्स डॉट कॉम या फिर किसी भी वेबसाइट की जो PHP के अंदर बनी हुई है, जब भी उसको एग्जीक्यूट करते हैं तो सर्वर के ऊपर एक रिक्वेस्ट जाती है और वहां से हमें रिस्पॉन्स मिलता है हमेशा HTML के अंदर ही, चाहे वो PHP की साइट हो चाहे कोई भी हो। जैसे आपने यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ और डिटेल के अंदर, जैसे आप लोग एक सर्वर के पास रिक्वेस्ट करते हो ना, तो सर्वर समझता है कि मेरे पास क्या रिक्वेस्ट आई है। अच्छा, उसको पता चलता है कि मुझे एक वेबसाइट या फिर एक वेब पेज ओपन करना है, ठीक है, वो उसकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज देखता है। देन उसका जो कंपाइलर होता है या फिर इंटरप्रेटर होता है, जैसे PHP का इंटरप्रेटर होता है, ठीक है, उसको रिक्वेस्ट करता है कि मुझे इस वाली फाइल का आउटपुट दो। तो वो क्या करता है, जो इंटरप्रेटर होता है, जैसे PHP की बात करूं यहाँ पे इंटरप्रेटर है, वो क्या करेगा, PHP के कोड को एग्जीक्यूट करेगा, उसको HTML में कन्वर्ट करेगा और सर्वर को दे देगा, और सर्वर क्या करेगा, उसको हमें वेब browser को दे देगा, राइट, ठीक है, इस तरीके से। चाहे वो फाइल PHP की ही क्यों ना हो, आप बोलोगे फाइल तो हमारी PHP की ही होती है ना, जब हम लोग यहाँ पे एग्जीक्यूट कर रहे होते हैं, मान लो मैंने ये वाली फाइल एग्जीक्यूट करी तो HTML क्यों नहीं आता, वो PHP की फाइल के अंदर भी हमें HTML ही देता है। और एक चीज आपको और पता होनी चाहिए, browser HTML, JavaScript और JS इन्हीं को समझता है, इसके अलावा किसी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को नहीं समझता, ठीक है। अब इन तीनों को ही क्यों समझता है, because ये क्लाइंट साइड के ऊपर आगे एग्जीक्यूट होती हैं। बाकी PHP मैंने आपको इनिशियल वीडियो के अंदर बताया था कि PHP क्या है, उस पार्ट के अंदर मैंने आपको बताया था कि PHP एक सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, आप उस पार्ट को दोबारा से देख लेना, I guess second वाला पार्ट होगा वो, राइट, ओके। देन आपके पास क्वेश्चन होगा कि क्या हम लोग रिक्वेस्ट को देख सकते हैं, रिक्वेस्ट कैसे जा रही होती है। बिल्कुल देखो, मैं यहाँ पे ना इंस्पेक्ट एलिमेंट करता हूँ और एक चीज देखो, जो चीज आपको बता रहा था ना कि आपको यहाँ पे देखो हमारा एक्चुअल में कोड है क्या, ये हमारा कोड है, यहाँ पे डॉलर लिखा हुआ है, PHP के टैग्स हैं, एको वगैरह लिखा हुआ है, सेमीकोलन है। क्या आपको यहाँ पे ये वाला कोड दिख रहा है? बिल्कुल नहीं। यहाँ पे browser के ऊपर ना आपको बस HTML ही दिख रहा है। क्यों? क्योंकि जब हमारे अपाचे वाले सर्वर ने फाइल को एग्जीक्यूट करा तो उसका आउटपुट HTML के अंदर हमें रिटर्न करके दिया था। ऑलराइट, समझ गए। अच्छा, अब हम लोग ये चीज समझते हैं कि रिक्वेस्ट जाती कैसे है। आप नेटवर्क इंस्पेक्ट एलिमेंट करना, नेटवर्क वाले टैब के अंदर जाना और अपनी किसी भी वेबसाइट को, जैसे अभी हमारे पास ये वाला पेज है, इसको रिफ्रेश करना। जैसे आप इसको रिफ्रेश करोगे, देखो यहाँ पे एक रिक्वेस्ट जा रही है, ठीक है, इस तरीके से। सो इसके अंदर कुछ कुछ रिक्वेस्ट गई, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं करूंगा। और इसका हमें यहाँ पे रिस्पॉन्स मिल गया, देखो यहाँ पे HTML के अंदर रिस्पॉन्स मिल गया और यहाँ पे हमें डिस्प्ले हो गया। तो इसको हम लोग बोलते हैं, जो आपको यहाँ पे दिख रही है, ये होती है हमारी रिक्वेस्ट जो एक सर्वर के पास जाती है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे कुछ और थोड़ी बहुत डिटेल्स डिस्कस करना चाहते हो ना, तो आपको यहाँ पे यूआरएल मिल जाएगा कि ये यूआरएल है, मेथड क्या होता है आपको धीरे धीरे पता चलेगा, स्टेटस कोड मिल जाएगा आपको यहाँ पे, और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, कुछ सिक्योरिटी रिलेटेड चीजें होती हैं जो browser इंटरनली खुद से अटैच कर देता है, और भी बहुत सारी चीजें browser की डिटेल वगैरह भी होती है, ठीक है। सो इस तरीके से आपकी रिक्वेस्ट जाती है, आपको यहाँ पे दिख रही है। अच्छा, अब दो रिक्वेस्ट किसी है, कौन सी है कि फेविकॉन आइकन की है जो आपको यहाँ पे ऊपर कोने पे दिख रहा है ना यहाँ पे। और जब आपकी वेबसाइट बनती है ना तो एक रिक्वेस्ट नहीं, बहुत सारी रिक्वेस्ट बनती है आपकी, ठीक है। आ, मैं एक बार के लिए आपको कोई भी एक वेबसाइट ओपन करके दिखा देता हूँ मैं। सो फॉर एग्जांपल, अच्छा मैं गूगल ही ओपन कर लेता हूँ, बहुत सिंपल है ना। सो मैं यहाँ पे करता हूँ, ये रहा गूगल डॉट कॉम, नेटवर्क पे जाऊँगा और जैसे मैं यहाँ पे जाऊँगा तो देखो बहुत सारी रिक्वेस्ट बनेगी। यार ये तो गूगल है नहीं, गूगल डॉट कॉम राइट, ये लिखता हूँ। सो देखो इतनी सारी रिक्वेस्ट जाती हैं आपकी। सो जब आपका एक पूरा प्रोजेक्ट बन जाएगा तो आपकी भी इसी तरीके से बहुत सारी रिक्वेस्ट जाएंगी। सो, हम लोगों को पता चल गया कि कैसे पीएचपी काम करती है और बहुत सारे Interview Questions भी पता चले कि क्यों हमें browser के अंदर पीएचपी का कोड नहीं दिखता, क्योंकि जो हमारा कंपाइलर होता है फिर इंटरप्रेटर होता है पीएचपी के अंदर, वो हमें जो आउटपुट होता है वो एचटीएमएल के अंदर रिटर्न करता है। और अगर पीएचपी के अंदर वो रिटर्न कर भी देगा तो browser उसको समझ नहीं पाएगा, उसको कंपाइल नहीं कर पाएगा कभी भी, क्योंकि browser को एचटीएमएल, जेएस और जावास्क्रिप्ट ही समझ में आती है, right. So thank you so much for watching this video. इसमें कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। हाँ, एक चीज और आप बोल सकते हो कि डेटाबेस कैसे काम करता है। डेटाबेस आपका इस पार्ट के अंदर काम करता है सर्वर पे, ठीक है, सर्वर के अंदर ही आपका डेटाबेस रहता है। और देन पीएचपी रिक्वेस्ट करती है डेटाबेस को, डेटाबेस से जो डाटा होता है वो आपके पीएचपी के इंटरप्रेटर के पास आएगा। देन वो डेटाबेस और पीएचपी का जो कोड होता है वो एग्जीक्यूट होके एचटीएमएल के अंदर आउटपुट होती है, वो आपकी जनरेट करता है एंड देन वो browser के ऊपर आती है, ठीक है। सो, अगर आपके पास कुछ डाउट है, कुछ क्वेरी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। एंड देखो आपके लिए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। सो प्लीज डू दैट, इससे मुझे थोड़ा और मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए वीडियोस बना पाता हूँ। और ये मेरा पीएचपी का, ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है, अगर आप डोनेशन करना चाहते हो। Thank you guys, thank you so much.